हलो फ्रेंड्स कैसे हैं आप सोभी लोग आई होप आपसे लोग बहुत बढ़िया होंगे मैं इस्टेसर मास्टे क्यार सेनी के आर एजुकेशन पर आपसे विकास स्वागत करता हूँ दोस्तों आराज भी अंटीपीसी अंडर गेज़िट लेवल के फोर्म भरे जा रहे हैं उसके अंदर गत एक पोस्टर CCTC की आज इस वीडियो में इस पोस्ट के बारे में कम्प्रिटी जनकार आपको देने वाला हूँ जो भी डाउट्स आपके हैं उनको सारे कवर किये हैं उस वीडियो में और साथ दोस्तों बात करेंगे CCTC में सेलेक्शन होने के बाद में आ और 12-24 के अंदर शांदार मोका है और हर साल आपको यह भरती देखने को मिलेगी जैसा कि एक्जाम केलेंडर हाले में जारी हो है तो CCTC की भरती आपको हमेसा हर साल यहाँ पर आएगी railway के अंदर और देखिए CTA की बहुत ही शांदार पोस्ट मानी जाते है railway के अंदर तो C CCTC वाले भाई लोग भी CTA बन सकते हैं क्या प्रोसीजर है कितने साल इनको जो CTA बनने में लगते हैं सारा कुछ इस एड़ों में completely A to Z जानकर आपको CCTC के बारे मिलने वाली है और आगे बढ़ने से पहले दोस्तों बताना चाहूंगा जो भी भाई लोग रेलवे के किसी आपको बताएं जाएंगे 31 क्यूशन आपे हैं यह आपका एक दिन का टार्गेट हो गया अगले दिन आपको यह काम करना है जो TCS के प्रियूशर क्यूशन पेपर हैं ग्रूप D के अंदर आयो है जैसे 85 क्यूशन आये है पिसली बढ़तियों में नंबर सिस्टम से NTP CB2 में से एक्समेशन करके बताया गया है आपका रसायन विग्यान के हैं और हर क्यूशन का डिटेल से एक्समेशन मिलने वाला है यह सभी बुक्स ओनलाइन ओप्लाइन किसी माध्यों से बाहिर कर सकते हैं आप देगे दोस्तों इस पोस्ट के ऊपर बार्वी पास वाले जो बाहि से एक्समेशन का क्रेटेर नहीं है और अगर किसी भाई ने ग्रेजिशन कर रही है तो फिर उसके परसेंटेज वाला माहिन नहीं रखता है वो ग्रेजिशन की डिग्री से भी इस फों को फिलप कर सकता है और हर साल आपको टीटी की भरतियां पर देखने को मिलने वाली है यह जो एंटी पीसी की बहुती शांदार बेहतरीं काफी पोपुलर पोस्ट मानी जाती है और इस यूड़े में आपको पोस्ट प्रिफ्रेंस भी बताऊंगा जैसे कि चार पोस्ट आपकी अंडर ग्रेजुट की लेवल के अंदर है सीसी टीसी है अकाउंट असिस्टेंट यह आपकी लेवल 2 की पोस्ट है एस वगर यह मांगी गी है अपकी अपकी रहेगी अंडर ग्रेज़ ट्रिफ्रेंस पोस्ट पर आप कमपिट करके टीटी बनने का आपका सपना पूरा कर सकते हैं आप देखे दोस्टों सभी जो सीसी टीचे उनको टीटी नहीं बनाया जात है 2019 के अंदर और अब जो है CCTC में आपका selection होने के बाद में आपको कहीं भी posting या पर दी जा सकती है नाम से इस पस्ट है commercial come ticket color तो यहां पर आपको पांच जगह आपकी posting दी जा सकती है और देखें posting place जो है सभी का CCTC में अगर आपका selection होता है तो आपका posting place बहुत ही श्यांदार सहर में होगा अच्छे सहर में होगा जहां पर आप अपनी family को रख सकते हो बच्चों को साथ में रख सकते हो तो देखें CCTC में selection होने के बाद में आपको पांच जगह posting मिल सकती है देखें पहली posting आपको मिल सकती है booking color के रूप में यहां दोस्तो जो जनरल वगर के ticket आपने लिये होंगे कभी booking color जो साधार window होता है वहाँ पे आपकी duty लग सकती है और जोब में क्या खास बात है posting place आपका अच्छा रहेगा shift duty रहती है आठ आठ गंटे की यहाँ पे duty रहेगी night duty भी आपको इस post पे करनी होगी average for good girls लड़कियों के लिए average इसलिए है क्योंकि इसमें आपको night duty करनी होगी weekly rest आपको यहाँ पे मिलेगा promotion में cctc से आप ccts बन जाओगे उसके बाद में cbs बना दिया जाओगे chief booking supervisor इसके लाओ दोस्तो second number पे posting आपके हो सकती है parcel color के रूप में जो railway के अंदर parcel की booking वगर होती है वहाँ पे आपके posting हो सकती है और यह जो बड़े junction station पे ही इसकी office होता है parcel office तो आपका posting पे सांदार रहता है इसमें भी आपकी shift duty रहती है लड़कियों के लिए average है क्योंकर night duty है weekly rest मिलेगा workload इसमें बहुत ही low है किसी बहुत ज्यादा workload इसमें नहीं रहने वाला promotion में आप वो ही है ccts ccts बनोगे उसके बाद में cheap booking parcel supervisor ने आपके बना दिया जाओगे इसके लगा दोस्तों तीसरे नमबर पे आपकी posting हो सकती है registration color के रूप में तो यहाँ पे देखे इस post में आपने देखा होगा registration जहाँ पे आप sleeper वगर और AC वगर के जो coaches है उनके लिए registration कराते हो कई आने जाने के लिए तो वहाँ पे आपकी posting हो सकती है registration color के रूप में यह post जो बहुत ही शांदार माने जाती है posting place अच्छा है duty day me only आपकी generally duty रहती है लड़कियों के लिए बहुत ही शांदार आप इस post को मान सकते हैं और आगे जो पढ़ाई करना चाहते हैं भाई लोग और cctc में selection लेने के बाद में आगे पढ़ाई लेना चाहते है तो वो इस post में जाने की courses करेंगे weekly rest मिलेगा workload इसमें average रहता है कोई खास workload इसमें नहीं रहता है आपको registration बगरे ticket बगरे काटना चाटना होता है और इसमें promotion है cctc, ccts बनोगे और उसके बाद में cheap reservation supervisor आप बना दिया जाओगे इसके बाद में दोस्तों बात करते हैं ticket color के यह सबसे बड़ा सपना होता है काफी लोगों का लगबख सभी लोग जो cctc की post इसलिए चुनते हैं इस post पे जाने के लिए यहाँ पे देखिए आपको posting place अच्छा रहता है TCA, TT का shift duty रहती है night duty भी आपको करनी होगी night duty के कारनी है जोब जोब लड़कियों के लिए average बन जाती है weekly rest आपको यहाँ पे मिलेगा workload यहाँ पे average रहने वाला है और यह जो promotion आपका cctc से ccts और उसके बाद में cti बना दिये जाओगे अब देखे दोस्तों यहाँ पे TTE और TC दोनों में बड़ा अंतर है इस चीज को भी आप यहाँ पे समझ लीजिए तो यह पांच से जगा आपकी posting कर दी जाती है अब बात ही आती कि पॉस्टिंग तो कर दी जाएगी लेकिन हम से पूछा जाएगा कि हम कौन से फिल्ड में जाना चाते है पांचों में से टिकेट ट्रेकट कलर के जाना चाते है तो देखे दोस्तों आप से पूछा जाएगा लेकिन आपके जो posting की जाएगी वो random लिकी जाएगी आपके division पर depend करेगा कि आपको किस फिल्ड में initial posting आपके दे तो अना बाकी जरूरी नहीं कि अगर कोई भाई booking में एक बार लग गया तो वो कभी फिचर टीटी बनी नहीं पाएगा ऐसा नहीं है अगर आपके booking में भी duty लग जाती है तो आप parcel में भी जा सकते हो आप registration में भी जा सकते हो आप goods में भी जा सकते हो कहीं पर भी आप जा सकते हो और देखिए एक post जो है goods color की ओर होती है जहां पे गाड़यों में सामान लोड बगर होता है वहां पे आपको goods color के रूप में posting मिल सकती है पोस्टिंग प्लेस अच्छा है सिफ्ट डूटी होती है लड़कियों के लिए अच्छी नहीं है और वीकली रेश्ट यहां पर रहेगा वर्कलोड एवरेज है सीची टीसी से सीची टीस बनोगे उसके बाद में सीजी असची पूर्स सुपरोजर आप बना दिया जाओगे तो यह सभी पोस्ट आपस में मर्ज है पहली पोस्टिंग आपको मानलो गूर्स कलर में दे दी और आप चाहते हो कि टीटी बना चाहता हूँ तो आप टीटी के लिए रिक्वेश्ट डालोगे जब भी टीटी वाली पोस्ट अगर खाली होगी तो आपको पहले प्रिप्रेंस में उदर बेज जा दिया जाएगा इसके लाव दोस्तों जरुद पढ़ने पे गूर्स कलर को रिजरिशन लगा जा सकता है इसरेशनल को टीसी में लगा जा सकता है टीसी वाले को बुकिंग में लगा जा सकता है यदि शब्रेंस अब पोस्ट आपस में मर्ज है इनिशीली आपको कोई एक फिल्ड में पोस्टिंग जरूर दिजाएगी काम करवाया जा सकता है CCTC के अंदरगत नेक्स आउट है दोस्तों कि CCTC से TTE कैसे बने तो जैसा कि मैं आपको बता है इनिशील आपको कहीं भी पोस्टिंग दे जाएगी गुड्स में पार्सले में बुकिंग में रिजर्वेशन में लेकिन अगर आपका सपना है कि मैं TTE ही कर सकते हैं और यह सभी पोस्ट मर्ज की गई है आउसकता पड़ने पर CCTC वाले जो किसी फिल्ड पर आपस में कहीं भी काम में लिया जा सकता है गुड्स को रिजर्वेशन में रिजर्वेशन को पार्सल में तो ऐसे कोई मना नहीं कर सकता बाकि एक बार जहां आपको इनि काम करना पड़ेगा और इनकेश कभी इमर्जेंसिय हो जाती है तो आपको दूसरे फिल्ड में लगा जा सकता यह 5 है इन की ट्रेंедин आपको इस वह साले मने से साले मनने नहीं है देखे ग्रेजिशन लेवल की वेकेंसी के अंदर CCTS चीफ कुमर्सिल कम टिकेट सुपरोजर की वेकेंसी बैर रखी है और CCTC वाले जो भाई लोग है ये उस सालोबाद में CCTS वाली पोस्ट पे आ जाते है देखे CCTC वाले भाई लोग है सबसे पहले याँ पे Senior Color कम टाइपिस्ट बनते हैं जो कि याँ पे इनका प्रमोशन है लगबग 2-3 साल में हो जाता है और पोस्ट अगर खाली इनके जो Senior CCTC की वेकेंसी अगर खाली है उपर 6 में पहुंचने में आपको यहाँ पे 6-7 साल ही लगेंगे इतने में सभी लोगों जो है CCTS तक पहुंच जाएंगे जो कि अभी जो वेकेंसी आ रखी है CCTS वाली और अगर आप ग्रेशन है तो डायरेक्ट इस पोस्ट पे भी फायट कर सकते हैं बहुत अच्छी वेकेंसी है बागी आप अंटर गेजोट है तो CCTC चे आप 6-7 साल में CCTS तक पहुंच जाओगे इसके बाद दोस्तों CCTC से CTA कितने साल में बनते हैं तो देखिए अगर आपको TC वाले फिल्ड में जो TT बनना है CT बनोगे तो CCTS बनने के बाद में आपको 7-8 साल के आसपास लग सकते हैं CTA बनने में तो CCTC से अगर आपको CTA बनना है तो आपको टोटल साल लग जाएंगे CCTC से आप CCTS बनोगे तो उसमें आपको 6-7 साल लगेंगे और यहां से 8-7 साल आपको CTA बनने में लग जाएंगे तो यह मोटा मोटा मानें कि CCTC कितने साल में बन जाएगा तो यह 15 साल के अंतरकत आप CTA के पोस्ट पे आ जाओगे जो की लेवल 7 की पोस्ट है अना 6-100 ग्रेड की पोस्ट है और AC वस्ट में जिनकी डूटी लगती है उनको आप CTA बगर बहुते हैं AC के अंदर जो TTA बगर लगते हैं उनकी तो यहां से आपको समझ में होगा 15 साल के आसपास आपको लगेंगे CCTC से CTA बनने में आप देखे दोस्तों बात करते हैं seniority ट्रांसपर होने पे तो इस पोस्ट पे यह commercial की जो भी पोस्ट होते हैं इनका हर सार 4 साल में ट्रांसपर होता है लेकिन इसका मतलब यह भी नहीं का आपको कहीं भी फेक दिया जाएगा तीन साल complete होती है आप priority लगा दोगे आपके साप से जो आपके रहने के साप से सही रहेगा तो आपकी उसी recording ट्रांसपर कर दिया जाएगा और देखिए इंटर डिविजन अगर आप ट्रांसफर लेते हो एक डिविजन चेंज करते हो या फिर रेल्वे चेंज करते हो और आप मालो प्रमोशन लेके 15 साल में CTI बन जाओगे और आप चाहोगे कि यार मैं अपने जो से कि मैं बिकाने डिविजन में कारे रतूर में चा सेलरी को कम नहीं किया जाता है लेकिन यहां पे आप CTI बन चुके होते हैं तो ट्रांसफर लेने के बाद में आपको CTC वापस बना दिया जाएगा यह को केस होता है अपका इंटर रेल्वे और इंटर डिविजन ट्रांसफर के अंतरकत तो यहां समझाएगा इन पोस्ट व अपने फिल्ड के अंदर तो दोरान आपको TT वाली पोस्ट को छोड़ दे यहीं CTI वाली पोस्ट को छोड़ दे तो बागी CGS, CPS और CRS, CBS इन सब को नाई डूटी नहीं करने होती है 6-14 इनकी डूटी होती है तो यह से साब से आपने देखा और यह मैंने आप इस पर अपका ट्रांस्पर होगा परमोशन में देख लीजिए आप CCTC बनोगे आप यहां 3-4 साल बाद में यह CCTS बनोगे उसके 3-4 साल बाद में यह CCTS बनोगे और उसके 6-7 साल बाद में आठ साल बाद में आप जो आप commercial super dend बनोगे यहनि जिस फिल्ड में आप हो उसके super dend बन सकते हो यह ना मलब आप डिपार्टमेंटल एक्जाम होते हैं वहां के थुरू ACM बनोगे ACM से प्रमोशन होगे DCM, DCM से सिन DCM बन सकते हो इसके लाए दोस्तों आप जो GDC वगर एक माधिम सिष्टे समाश्ट बन सकते हो गूड्स कार्ड बन सकते हो यह नि आपके जो फैमिली लाइब जो सभी जो ही इस्टेबल जोब है, टीटी वाली में थोड़ी से रेनिंग है, फैमिली के लिए कम टाइम मिलेगा बाकि चारू जो पोस्ट है वो बहुत ही श्यानदार है और उसमें आप फैमिली के लिए फुल टाइम रेने वाय है, चार टाइब की जो एंडर गुजेट में उसमें जो प्रोफेर के साब से यह डालोगे, अकाउंट कलर की, जुनियर कलर की, उसको आप सीची टीची टीची लड़कियों के लिए है, बाकि किसी का अगर टीटी बनने का सपना है, तो सीची टीची को सबसे उपर रखना है, तो यहाँ पर मैंने आपको completely जानकरी देने की कोशिस किये, सीची टीची पोस्ट के बारे में, I hope जानकरी आपको अच्छे लेगी, वीडियो आपको अच्छे लुडिक लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ में share जरू करे, टेलेग्राम गुरूप का link हमारे discussion में दियो, जाकि आप join कर सकते हैं, thank आप, thank you.